Hello students, in today's class we are going to learn third standard EVS lesson number 10 that is more about water. So so, चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों। चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। बेल आइकन प्रेस करोगे तो आपको थ्री ऑप्शन आएगा। पहला ऑप्शन रहता है ऑल का, ऑल पे क्लिक करना। उससे क्या होगा कि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँगी तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ओके, तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और फ्रेंड के साथ भी शेयर भी। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। Take some clean water in a glass. आपको क्या करना है, टेक मतलब आपको लेना है थोड़ा सा वाटर एक ग्लास में। लुक एट इट्स कलर, आपको क्या करना है, इसका कलर देखना है कि कौन सा कलर है। व्हाट कलर इज इट, कौन सा कलर है ये। पानी का क्या कलर होता है बताओ, आप बताओ। स्मेल ऑफ फ्रेग्रेंट फ्लावर, तो आपको क्या करना है, एक फ्लावर का क्या करना है आपको, फ्रेग्रेंट मतलब कि उसकी सुगंध लेनी। देखो जैसे ये लड़की कर रही है और ये लड़की क्या कर रही है, ग्लास में वाटर चेक कर रही है कि कौन सा कलर है इसका। तो क्या बोला गया है कि एक फ्रेग्रेंट मतलब सुगंधित फ्लावर का सुगंध लो, smell of fragrant flower. Did you like the smell, क्या आपको इसकी स्मेल पसंद आई? तो ऑब्वियसली हमें सबको, हम सबको फ्लावर की स्मेल बहुत पसंद आती है। Now smell the water, अब इस वाटर को भी स्मेल करो। Does it have a smell, क्या वाटर की कोई स्मेल होती है? टेस्ट अ राइप मैंगो और चीकू और गुआवा, तो आपको क्या करना है, मैंगो की देखो यहाँ पे है, या फिर चीकू या गुआ अमरूद की क्या करनी है आपको, उसको टेस्ट करना है। राइप मतलब पके हुए, ठीक है, पके हुए मैंगो चीकू गुआवा को टेस्ट करना है। How does the ripe fruit taste, तो हाउ डज, हाउ डज मतलब कैसा है, जो पके हुए फ्रूट का टेस्ट कैसा होता है, स्वीट होता है ना। नाउ टेस्ट द वाटर, अब आपको क्या करना है, वाटर को टेस्ट करना है। हाउ डज इट टेस्ट, इसका टेस्ट कैसा है। What does this tell us, क्या हमें बताता है इसका। That means pure water has no colour, taste और स्मेल, मतलब जो प्योर वाटर होता है, प्योर का मतलब होता है एकदम शुद्ध, जो शुद्ध वाटर रहेगा ना, एकदम क्लियर रहेगा जो, उसमें ना तो कोई कलर रहेगा, पानी का कोई कलर नहीं होता। आप उसमें हरा रंग डालोगे तो वो ग्रीन कलर का हो जाएगा, येलो डालोगे तो येलो कलर का हो जाएगा, वो तो वाटर का कोई कलर नहीं होता। इसका टेस्ट भी कुछ नहीं होता। कुछ लगता है आपको खट्टा लगता है वाटर, मीठा लगता है, या फिर कड़वा लगता है, या फिर सॉल्टी, कुछ नहीं लगता ना। दैट मीन्स कि टेस्टलेस है ये, स्मेललेस, कलरलेस, कुछ इसमें कुछ भी नहीं होता, मतलब ना तो इसमें कलर रहता, ना टेस्ट रहता, ना ही स्मेल रहता। लेकिन बाकी की चीज़ों में हमने देखा फ्रूट्स, फ्लावर सब में कलर भी रहता है, स्मेल भी रहती है, टेस्ट भी रहता है, है ना, लेकिन इसमें कुछ नहीं होता। चलो आगे देखते हैं। अच्छा, एक इसमें आपको एक न्यू टर्म दिया गया है, ट्रांसपेरेंट। ट्रांसपेरेंट क्या होता है, जो पारदर्शी होता है, एक तरफ से दूसरी तरफ देखा जा सके। If you can see through a substance It is said to be transparent. अगर कोई भी एक चीज़ है, उस चीज़ के इस पार से उस पार देख पा रहे हो तो वो क्या है, ट्रांसपेरेंट, ठीक है। ट्रांसपेरेंट का मतलब कि जैसे कि आप इस साइड इस तरफ होते हुए भी कोई आपके बीच में इस तरीके से कुछ है, मान लीजिए ये आईना है, कुछ एक ग्लास है, ग्लास, ठीक है, और इस ग्लास आप इस साइड हो और उस साइड का जो सीनरी है, जो सीन है वो आप देख पा रहे हो, तो ये क्या है, ट्रांसपेरेंट है, ठीक है। अभी हम आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। ओपेक क्या है? If you can not see through a substance it is said to be opaque. Opaque क्या होता है? जो, जो अगर बीच में इस तरीके से कोई सब्सटेंस है जो कि लकड़ी का है मान लो, तो ये पूरा कैसे एकदम इस तरीके से इस, इस तरीके से है, ठीक है, पूरा एकदम। तो आप इस तरीके इस जगह से खड़े होके उस जगह कुछ देखोगे इसके उस पार तो दिखेगा क्या? लकड़ी के उस पार नहीं दिखेगा ना। देखो जैसे यहाँ पे नहीं दिखेगा, उसको बोलते हैं ओपेक, मतलब कोई ऐसा सब्सटेंस जो कि आर पार ना दिखे, एक, एक तरफ से दूसरी तरफ कोई भी चीज़ ना दिखे। और ट्रांसपेरेंट मतलब कि जो आर पार दिख जाए कोई भी चीज़ के through. This should be done with adult supervision. एक एक्टिविटी दी गई है आपको एडल्ट सुपरविजन, मतलब कि कोई जो एडल्ट जो आपके घर में बड़े रहे हैं उनके सुपरविजन में, मतलब उनकी देखरेख में करनी है, खुद से नहीं करनी है। Light a candle and stand in on a table. आपको क्या करनी है, एक कैंडल, अ, जलानी है और इस तरीके से आपको एक टेबल पे रख देना है। Look at it through a cardboard, और आपको क्या करना है, इस साइड आपको बैठ जाना है और कैंडल के बीच में क्या करना है, आपको कार्डबोर्ड रख देना है। Now look at the same candle through a, okay, क्या करना है आपको, बीच में इस तरीके से देखना है, इस तरीके से कार्डबोर्ड देखना है और इसके थ्रू आपको देखना है कैंडल, दिखेगा क्या, नहीं दिखेगा ना। Now look at the same candle through a glass pane. अब उसके बाद क्या करना है आपको, एक ग्लास लेना है, ठीक है, ग्लास का पेन, मतलब एक ग्लास का इस तरीके से शीशे का लेना है और आपको क्या करना है, उसके बीच में रखना है इसको। तो आप क्या देखोगे कि आप देख पाओगे इसे, मतलब ग्लास के शीशे के उस पार इसे देख पाओगे, ठीक है। हम चश्मा पहनते हैं, चश्मा तो आपने देखा होगा कि चश्मे के उस पार हम देख पाते हैं, तो वो क्या है, ट्रांसपेरेंट है ना, चश्मा जो पहनते हैं लोग ग्लास का ही तो रहता है ना, शीशे का ही रहता है ना वो। तो हम देखते हैं कि हम उसके आर पार तो देख पाते हैं, तभी तो हमें सारी चीज़ें दिखाई देती हैं। लेकिन अगर आप वही चीज़ अपने आंखों पे लकड़ी लगा लो या टोपी लगा लो, ठीक है, या पट्टी बांध लो, तो आपको दिखेगा क्या नहीं, क्योंकि वो ओपेक सब्सटेंस है, ओपेक है वो, ओपेक के थ्रू हम नहीं देख पाते, ओपेक के आर पार नहीं देख पाते। जो जिसके आर पार हम देख पाते हैं उसको बोलते हैं ट्रांसपेरेंट। जैसे ये ग्लास क्या है, ट्रांसपेरेंट, और ये क्या है, ओपेक है। हमने यहाँ पे पढ़ा ना ओपेक एंड ट्रांसपेरेंट, ये है ओपेक, मतलब ये क्या है, ये ओपेक सब्सटेंस है। और ट्रांसपेरेंट क्या है बताओ मुझे, ट्रांसपेरेंट है ये ग्लास, कांच। You can not see the flame through the cardboard. आप इस कार्डबोर्ड के थ्रू इस, अ, जो मोमबत्ती है, जो कैंडल है, उसके फ्लेम को, फ्लेम मतलब ये जो जल रहा है उसके फ्लेम को नहीं देख पाएंगे। But you can see it through the glass, लेकिन आप इस ग्लास के थ्रू देख पाओगे क्योंकि वो ट्रांसपेरेंट है। What does that mean, मैंने वही बताया, that is the glass is transparent but the cardboard is opaque substance. The cardboard is opaque but glass is transparent, यहाँ पे लिखा भी है।
कि कार्डबोर्ड क्या है, ओपेक, और ग्लास क्या है, transparent. Now look at the candle through a glass of water, what do you find. तो आपको क्या करना है, आ, जो कैंडल है उसको उस पार रखना है, बीच में क्या करना है, एक ग्लास भर के रख देना है पानी, ठीक है, भर के पानी रख देना है। फिर आप क्या देखोगे, the candle can be seen through the water in the glass as well. आप देखोगे कि ये पानी के पार भी दिखता है, मतलब वाटर के उस पार भी अगर आपने कैंडल रखा हुआ है तो भी आपको ये कांच के ग्लास से ये आ, आपको दिखेगा। What does this mean? That means water too is transparent. Water भी क्या होता है, ट्रांसपेरेंट होता है। आपने देखा होगा जो नदी होता है, स्विमिंग पूल होता है, तो जब एकदम क्लीन वाटर रहता है तो हम उसमें से झाँकते हैं तो जो कंकड़ पत्थर या जो फ्लोर रहता है, जो आ, रहता है नीचे का ज़मीन, वो दिखता है ना, क्योंकि वो ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट होता है वाटर। अगर प्योर वाटर है ना तो वो ट्रांसपेरेंट होता है, उसके आर पार हम देख सकते हैं। प्योर वाटर क्या होता है? Pure water has no colour, pure water has no smell, pure water has no taste, pure water has, pure water is transparent. ये ट्रांसपेरेंट भी है, ठीक है। आपको एक एक्टिविटी और दी गई है, टेक सम वीट और jowar flour and some water. आपको क्या करना है, वीट मतलब गेहूँ और ज्वार का आपको आटा लेना है, फ्लोर मतलब वाटर ले, आ, आटा लेना है और सम वाटर, वाटर लेना है। Take two dishes and two glasses. आपको दो डिशेस मतलब डिशेस का मतलब क्या होता है, ये थालियाँ, और ग्लासेस का मतलब दो ग्लास लेने हैं। Put a little flour in one of the dishes. आपको क्या करना है, एक में आपको जो आटा है उसको ऐसे रखना है, ठीक है, एक डिश में, एक थाली में आटा रख देना है। Pour some water in the other dish, और दूसरे डिश में क्या करना है, वाटर पोर कर देना है। मतलब पोर, पोर का मतलब होता है, एक मिनट, ओके, तो यहाँ पे क्या करना है, पोर, पोर मतलब कि उड़ेलना, कुछ पानी इसमें गिरा दो इसमें, ठीक है, अदर डिश, दूसरे, अदर मतलब दूसरे डिश में। Now put some flour in one the in of the glass. तो एक ग्लास में आपको क्या करना है, ऐसे रख देना है, मतलब इसमें भी एक ग्लास में आपको ऐसे क्या करना है, सिर्फ वो आटा डालना है। And put some water in the other glass, और क्या करना है, थोड़ा सा आपको क्या करना है, एंड पुट सम वाटर, दूसरे ग्लास में क्या करना है, वाटर डालना है। इसमें समझ में आया क्या करना है, देखो मैं बताती हूँ, पहले समझ लो कि करना क्या है। दो आपको इस तरीके से आपने क्या लिया, थाली लिया, ठीक है, डिश लिया, एक में क्या किया आपने, आटा डाला, और एक में क्या कर किया आपने, पानी डाला, और दो ग्लास भी लिया। तो एक ग्लास में भी आपने क्या किया, ये आटा डाला ये यहाँ पे, और एक ग्लास में आपने क्या किया, पानी भरा। मतलब एक में, एक डिश में और एक ग्लास में पानी भरा, और एक डिश में और एक ग्लास में आटा डाला, सिर्फ आटा। अब आप क्या देख रहे हो यहाँ पे, what do you see, a small heap of flour is formed in the dish, a heap of flour is formed in the glass as well. The water, however, takes the shape of the plates of the glass. हमने क्या देखा, एक हीप बन गया। जो आटा है, आटा, आटे का क्या बन गया, हीप। हीप का मतलब होता है ऐसे एक ढेर बनना, इस तरीके से जो हीप होता है। तो ये क्या बना, आटा आपने रखा तो ये क्या बना, हीप बना। उसने क्या प्लेट का आकार ले लिया? नहीं, वो एक ही जगह पे इस तरीके से जितना आपने रखा हुआ है वो उतने में पड़ा हुआ है। और अगर हम गिलास में देखें तो ग्लास में भी क्या है, इस तरीके से हिप बना हुआ है, ठीक है, उसमें भी ऐसे पड़ा हुआ। क्या उसने पूरा ग्लास का शेप ले लिया? क्या इसने पूरा इसका शेप ले लिया? नहीं, यहाँ पे इसने क्या किया, ये इस तरीके से हिप बना क्योंकि वो सॉलिड है। लेकिन ये Water क्या है, लिक्विड है। इसको जैसे ही प्लेट में डाला, इसने प्लेट का शेप ले लिया। ये देखो कौन सा शेप लिया हुआ है, है ना। और यहाँ पे देखो ग्लास में डाला तो किसका शेप ले लिया, ग्लास में का शेप ले लिया। लोटे में डालेंगे तो लोटे का शेप ले लेगा, बॉटल में डालेंगे तो बॉटल का, बकेट में डालेंगे तो बकेट का, है ना, टब में डालेंगे तो इसका शेप ले लेगा। किसी में भी डालेंगे ये उसमें आराम से चला जाएगा। एक छोटी सी पाइप में भी डालेंगे तो पाइप का शेप ले लेगा, पाइप के शेप में वो आराम से आ जाएगा। What does this tell us, ये हमें क्या बताता है, ये जो हमने अभी एक्टिविटी की इससे हमें क्या पता चलता है। Water takes the shape of the container into which you pour it. तो Water क्या करता है, वो शेप ले लेता है उस कंटेनर का जिसमें आप उसे पोर करते हो, जिसमें आप डालते हो। पोर का मतलब जिसमें आप डालते हो। तो जिस किसी भी कंटेनर में आप Water को डालोगे वो उसी का शेप ले लेगा, मैंने पहले बताया। Water does not have a shape of its own, मतलब हमने पहले पढ़ा था ना तो इसका कलर है, है ना, ना तो इसका कलर है, ना ही इसका टेस्ट है, और क्या है, ना ही इसकी स्मेल है, स्मेल भी नहीं है। मतलब ना ये इसका कोई कलर है, ना इसकी कोई सुगंध है, ना ही कोई टेस्ट है इसका। और अब तो हम क्या देख रहे हैं, इसका शेप भी कुछ खुद का कुछ नहीं है, जिसमें डालेंगे वही शेप ले लेगा। That is why it spreads when it spills on the floor. इसीलिए, इसीलिए क्या होता है, ये फैल जाता है। जब भी ये फ्लोर पे गिरता है ना, इस तरीके से पानी गिरा तो ये क्या होगा, ऐसे पड़ा थोड़ी रहेगा, वो वो सॉलिड थोड़ी है कि यहीं पे पड़ा का पड़ा रहेगा। क्या होगा, वो तो पानी है, पानी फैलता जाएगा, जहाँ जहाँ उसको जगह मिलेगा ढलान वहाँ वहाँ चलता जाएगा। समझ में आ गया, कोई शेप नहीं होता इसका, इसीलिए ये किधर भी फ्लोर पे गिरा तो बहता जाएगा। Use your brain power. We can see the bottom of a pool of water only if the water is clean. तो यहाँ पे क्या बोला गया है, we can see, हम देख सकते हैं, बॉटम मतलब, बॉटम का मतलब तली जो होता है, वाटर पूल होता है जो, या फिर जो स्विमिंग पूल होता है, या फिर नदी का जो पूल, जो, मतलब कि जो बॉटम होता है तली, इधर पानी है ऊपर, अगर आप एकदम क्लीन रहेगा तो इसके नीचे हम इसको भी देख पाएंगे। अगर इधर कंकड़ है, पत्थर है, फिश भी अगर जा रही है तो भी हमें दिख जाएगा। तो अगर Water क्लीन रहेगा तो वाई, तो ऐसा क्यों होता है? While carrying a bucket of water down a slope, the bucket fell and the water was split, spilled. Will the water form a heap और will it flow away? यहाँ पे बोला गया अगर आप इस तरीके से, बकेट का भर के पानी ले जा रहे हैं और स्लोप मतलब ये पानी गिर गया, ठीक है, मतलब एक स्लोप आया, इस तरीके से ढलान आया और वो गिर गया पानी, तो क्या होगा, आ, ये स्प्लिट हो जाएगा पूरा, स्प्लिट मतलब पूरा गिर जाएगा, फैल जाएगा। तो यहाँ पे ये वाटर कैसा एक हिप की तरह बन जाएगा या ये बहने लगेगा। तो स्लोप पे गिरा, जब यहाँ पे गिरा पानी तो ये तो बहने ही लगेगा ना, ऐसे ऐसे करके, जहाँ जहाँ पे पानी, जहाँ जहाँ पे इसे ऐसा ज़मीन इस तरीके से स्लोप ही दिखेगा, है ना, तो वो बहने लगेगा, हिप नहीं बनेगा क्योंकि वो उसका स्टेट क्या है, लिक्विड है, सॉलिड नहीं है वो, मतलब कठोर नहीं है वो, तो पानी है, लिक्विड है। Moreaboutwater. So water takes the shape of its container. तो हमने देखा कि जिस भी कंटेनर में रखेंगे उस शेप का हो जाएगा। It spreads on a flat surface. ये क्या होता है, फ्लैट सरफेस पे क्या करता है, फैलता है। स्प्रेड का मतलब होता है फैलना, सरफेस का मतलब ये सतह जो फ्लोर होता है। It flows down a slope, और क्या होता है, स्लोप से नीचे गिरता है। हमने देखा है झरना कहाँ गिरता है, क्या ऐसे नीचे से ऊपर जाता है क्या झरना? नहीं, ऊपर से आता है नीचे की साइड, है ना। अब दूसरा एक्टिविटी देखते हैं, the three states of water. Water के क्या होते हैं, थ्री स्टेट्स होते हैं, मतलब तीन रूपों में पाया जा सकता है water. Place a few ice cubes in a glass. एक ग्लास में क्या करना है, कुछ आइस क्यूब्स डालने हैं। ये इसको इसको क्यूब्स बोलते हैं, जो छोटे छोटे रहता है, जो थोड़ा थोड़ा, जो छोटा छोटा आइस रहता है उसको आइस क्यूब्स बोलते हैं, cubes. See what happens to them after while. अब इसको तो रख दिया, अब थोड़े टाइम के बाद देखो क्या हो जाएगा, बिल्कुल ऐसा हो जाएगा, ये तो सबको पता है ना। अब यहाँ पे क्या करना है, ये भी एक्सपेरिमेंट देखते हैं। Do this experiment with the permission of an adult and under his her supervision. आपको ये किसी बड़े की देखरेख में करना है, खुद से नहीं करना है। Heat some water on, on a burner, मतलब आपको क्या करना है, बर्नर, ये बर्नर होता है जो कि जो साइंटिस्ट लोग होते हैं, जो एक्सपेरिमेंट करते हैं वो यूज़ करते हैं। तो आप गैस पे भी जला सकते हो, ठीक है, स्टोव या गैस पे। तो आपको क्या करना है, आपको जलाना है इस तरीके से और पानी रखना है। What do you see after some time, तो आप कुछ टाइम के बाद क्या देखते हो, आफ्टर मतलब बाद में, सम टाइम मतलब कुछ टाइम के बाद क्या देखते हो। The water begins to boil, boil मतलब उबलने लगेगा, है ना, वाटर उबलने लगेगा। Keep it boiling for some time and observe it. Keep it boiling, इसे उबलते रहने दो कुछ टाइम के लिए और ऑब्जर्व करो, ऑब्जर्व मतलब ध्यान से देखो। What do you see, तुम क्या देखते हो। There is less water in the beaker, तो जो आपने जिसमें पानी रखा हुआ है गर्म करने के लिए, आप देखोगे वो बीकर, इसको बीकर बोलते हैं, आप किसी में भी आपके पास जो बर्तन है वो आप देख सकते हो उसमें। तो आप देखोगे धीरे धीरे कि वो क्या हो गया, लेस मतलब कम होने लगता है वाटर बीकर में से। Why is there less water than before, तो पहले से, बिफोर मतलब पहले से ये वाटर लेस कम क्यों हो गया।
यूजिंग टोंग्स, टोंग क्या होता है, ये जो चिमटा होता है ना, उस जो पकड़ होता है उसको, उसे क्या करना है आपको, यूज़ करना है। Hold a steel plate in the steam coming from the water only a few moment and remove it. थोड़े टाइम के लिए क्या करना है आपको, इस तरीके से एक, अ, प्लेट लेनी है और क्या करना है, जो, अ, स्टीम, स्टीम मतलब जो भाप जो इस तरीके से बाहर आ रही है, उसके, उसको क्या करना है, उसे कवर कर देना है थोड़े टाइम के लिए। From the water only for a few moments and remove. थोड़े टाइम के लिए यहाँ पे रखो जो भाप ऐसे निकल रही है, और उसके बाद हटा लो। हटाओगे तो देखोगे क्या, What do you see on the under side of the plate? Droplets of water have formed on it. तो आप देखोगे कि जब हमने यहाँ पे क्या किया, पानी उबल रहा है, इस पे रख दिया प्लेट, तो जब प्लेट हटाएंगे तो देखते हैं कि उसमें से पानी गिरने लगता है। ये पानी कहाँ से आया? प्लेट तो ऊपर सूखा सूखा था, हमने रख दिया ऊपर, तो ये पानी कहाँ से आ गया? चलिए उसके बारे में पढ़ते हैं। Where did these droplets come from? ये ड्रॉपलेट्स, ड्रॉपलेट्स मतलब ये पानी की बूंदें कहाँ से आई प्लेट में? When water becomes very cold, जब अब देखो, अब यहाँ पे एक्सप्लेनेशन कर रहा है कि क्यों कैसे आया पानी। हम, मैं आपको बता देती हूँ थोड़ा सा कि देखिए, जब आप क्या करते हो कि जब इस तरीके से भाप उड़ता है ना, तो भाप क्या है, वो भाप जो वाटर है ना वही भाप बन के उड़ रहा है। तो उसी का क्या होता है कि जब भाप बन के उड़ा तो उसके ऊपर प्लेट रख दिया, तो वाटर क्या हुआ, वहीं पे जम गया, वाटर वहीं पे रुक गया, वाटर के जो वेपर है, भाप है, वो वहीं पे रुक गया। और फिर जब उसे हटाओगे आप तो वो देखोगे कि बूंदों के रूप में वहाँ पे रहते हैं। तो चलिए ध्यान से पढ़ते हैं, समझ में आ जाएगा। तो जब वाटर कोल्ड हो जाता है तो ये क्या होता है, फ्रीज हो जाता है, जम जाता है। फ्रीज में रखते हैं, ठंडा होते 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 क्या हो जाता है, फ्रीज हो जाता है, जम जाता है आइस क्यूब में, या फिर ग्लास में भी रखोगे ना तो वो भी फ्रीज़र में रखे रखे क्या होता है, ठंडा होते होते जम जाएगा। That is it turns into ice. तो that is it turns into ice, यहाँ पे क्या बोला गया है, इसलिए ये आइस में टर्न हो जाता है, कन्वर्ट हो जाता है, आइस में बदल जाता है। When ice is left uncovered, और जब आइस को अनकवर्ड मतलब खुला छोड़ दिया, it gets heats from the air around it melts. तो क्या होता है, जब आइस को रखा, ठीक है, ग्लास में रखा और ऐसे ही खुला छोड़ दिया, तो बाहर की जो क्या है, बाहर का जो हवा है तो उसमें गर्मी भी है, हीट भी है, इसकी वजह से धीरे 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 ये क्या होता है, मेल्ट हो जाता है और पानी यहाँ तक आ जाता है, जितना उससे थोड़ा कम हो जाता है, ठीक है। और जब पानी को आप ठंडा एकदम होने के लिए रख देते हो फ्रीज़ में, और अब अगर आप ध्यान नहीं देते या फिर पूरा एक दो घंटे तीन घंटे के लिए रह जाता है, तो क्या होता है, वो पूरा बर्फ़ जम जाता है, ठीक है। तो ऐसा होता है। वाटर का हमने देखा कि ये फ्रीज भी हो जाता है तो सॉलिड बन जाता है, इस तरीके से बर्फ़ सॉलिड बन गया, एकदम कठोर बन गया, हार्ड बन गया। जब इसको बाहर निकाल लिया फ्रीज से तो ये क्या बन गया, लिक्विड बन गया, और लिक्विड भी बन गया और क्या गैस भी बन गया, क्योंकि जब उबाल रहे थे तो इस तरीके से भाप बन के ये वाटर ही था जो भाप बन रहा था। अभी आगे पढ़ेंगे वाटर वेपर के बारे में।
That is it forms water, और इससे क्या होता है, इट जब ये मेल्ट हो जाता है तो इससे वाटर बन जाता है। When water gets enough heat, और जो वाटर को इनफ मतलब काफ़ी हीट मिल जाती है गर्मी, it turns into vapour, ये भाप में बदल जाता है। Okay, so the boiling water in the experiment turn into vapour. तो जो बॉइलिंग वाटर होता है तो ये क्या होता है, जब एक्सपेरिमेंट करते हैं तो ये किसमें वेपर में चेंज हो जाता है, मतलब भाप में। ओके, तो यहाँ पे किसमें चेंज हो गया, ये वेपर में, मतलब कि ये चेंज हो गया आपका भाप में। वेपर का मतलब होता है भाप, वेपर का मतलब होता है भाप। That is why the water in the beaker was reduced. और इसीलिए क्या हुआ, जो वाटर था कैसे रिड्यूस हो गया, कम हो गया, क्योंकि वो वेपर, वेपर में इस तरीके से जब उबाला उबाला उसको उबालते गए उबालते गए उबालते गए उबालते गए, तो इस तरीके से भाप निकलता है ना, जब कुछ भी उबलता है तो भाप निकलता है। ये क्या है, ये ये वाटर ही है जो कि वेपर बन के, भाप बन के इस तरीके से ऊपर जाता है, ठीक है। और बाद में जब उसी पे हम इसी पे कुछ प्लेट रख देते हैं तो वही भाप क्या होता है, इस पे आके जमने लगता है, इस प्लेट पे जमने लगता है, जमने लगता है, और वही हमें ड्रॉपलेट्स दिखता है। और इसीलिए पानी कम हो जाता है क्योंकि वो भाप बन के उड़ जाता है। आपको पता होगा ना कि नमक कैसे बनता है, नमक कैसे बनता है, इस तरीके से समुद्र के किनारे ऐसे छोटी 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 वो लोग क्या करते हैं, ऐसे क्यारियाँ बनाते हैं, इसमें पानी थोड़ा थोड़ा जमा होता है, पानी थोड़ा थोड़ा जमा होता है, थोड़ा थोड़ा पानी रहता है। उसके बाद क्या होता है, जो वाटर रहता है वो इस तरीके से वेपर बन के उड़ जाता है और नीचे क्या रह जाता है, नमक रह जाता है, क्योंकि हमें पता है समुद्र के पानी में नमक बहुत ज़्यादा है, तो नमक यहीं पे रह जाता है और जो वाटर का क्वांटिटी रहता है इसमें वो भाप बन के धूप की वजह से उड़ जाता है और नमक बच जाता है, और ऐसे ही क्या बनता है, नमक बनता है, ठीक है। एज स्टीम कूल्स, जब स्टीम जो भाप है ठंडा होता है, it turns into water, और यही जो भाप है जब ठंडा होता है, ठीक है, तो क्या होता है, यही पानी में बदल जाता है, वाटर में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। तो आपने, आपको ये पता होगा कि जो नदी होता है, समुंदर होता है, उससे धूप की वजह से इस तरह से भाप बन के उड़ता रहता है और बाद में जब ऊपर जम जाता है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा यहाँ पे बादल बनने लगते हैं, बूंदें जो होती है बहुत भारी हो जाती है, तब वही बारिश बन के नीचे आता है, ठीक है। तो इसके लिए यहाँ पे बोला गया जब स्टीम जो भाप है, जो वाटर वेपर, मतलब जो वाटर का भाप बन के स्टीम बन के उड़ा पानी, तो वो धीरे धीरे कूल होता है, ठंडा होता है और फिर वाटर में कन्वर्ट हो जाता है। The plate held in the steam was cool, तो जो प्लेट है स्टीम के ऊपर वो थोड़ा कूल है, है ना, क्योंकि इधर गर्म हो रहा है, गर्मी तो इसको मतलब हीट तो इसे दी जा रही है, नीचे नीचे हीट दी जा रही है, और ऊपर जो लीड रखा गया वो तो ठंडा है, ठीक है। इसके लिए क्या होता है कि जब ये वाटर वेप जो भाप है, स्टीम है, इससे टच होता है तो इस पे जाके वो वाटर ड्रॉपलेट्स बूंदे वाटर की बन जाती हैं।
The plate held in the steam was cool, so the steam that collected on its underside cooled down the and droplets of water were formed. तो क्योंकि जो ऊपर का प्लेट है वो तो ठंडा है, ऊपर से रखा गया है, तो ये क्या होता है, उसको तो हीट नहीं मिल रही है, प्लेट को तो हीट नहीं मिल रही, इसके लिए जो भाप है वो जा जा के जा जा के वहाँ पे क्या बन रहा है, प्लेट के अंदर इस तरीके से ड्रॉपलेट्स में इस तरीके से सारे भाप जो हैं ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जा रहा है, इस तरीके से ड्रॉपलेट्स में, मतलब ड्रॉपलेट्स मतलब पानी की बूंदे, ड्रॉपलेट्स मतलब पानी की बूंदे में, पानी की बूंदें बन जाती हैं उधर जाके। New terms, state, the form in which a substance may be found. तो हमने देखा ना स्टेट मतलब कौन कौन सी स्थिति रहती है, तो हमने देखा क्या कि लिक्विड स्टेट है, ठीक है, लिक्विड स्टेट होता है वाटर का, और सॉलिड स्टेट होता है, और गैस भी होता है, गैसियस, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो भाप बन के जो उड़ा वो क्या एक हवा के जैसे है ना, तो एक गैस के फॉर्म में गया ना ऊपर। Water वेपर क्या है? The form in which water is held in the air. ऐसा फॉर्म मतलब कि ऐसा एक प्रकार जो कि हवा में क्या हो रहा है, वाटर, वाटर प्रेजेंट है, ठीक है, जो कि जो हवा है, एयर ने वाटर को हेल्ड करके मतलब पकड़ के रखा हुआ है, तो वो क्या है, वाटर वेपर, वो भाप है जो गैस फॉर्म में वो हवा में है, लेकिन जब यही धीरे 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 ठंडा होने लगता है ऊपर एनवायरनमेंट में और भारी भी होने लगता है, तब यही बारिश बन के नीचे आ जाता है, ठीक है। The water we use every day in liquid state, हम तो डेली यूज़ करते हैं लिक्विड स्टेट में, पीने के लिए, खाना बनाने के लिए, कपड़े धोने के लिए, बर्तन धोने के लिए, नहाने के लिए। Ice is its solid state, लेकिन जो आइस होता है वो सॉलिड स्टेट में भी होता है। Vapour is the state of water in which in it in is a gas, मतलब कि लिक्विड स्टेट में तो हम हमेशा ही यूज़ करते हैं। सॉलिड स्टेट हमने देखा है जो बर्फ़ होता है, मार दे अगर किसी को तो चोट लग जाए, ठीक है। और जो वेपर होता है, वाटर वेपर, वो क्या होता है, गैस फॉर्म में होता है, क्योंकि वो तो उड़ जाता है ना इस तरीके से, जैसे बाकी के भी हवा में जैसे नाइट्रोजन गैस है, ऑक्सीजन गैस है, वाटर वेपर भी एक तरीके का मतलब गैस फॉर्म में ही है ना, इस तरीके से उड़ जा रहा है वो, है ना। Water vapour is the gaseous state of the of water, तो जो वाटर वेपर है ये क्या है, गैसियस स्टेट है, तो मतलब एक गैस की तरह है। जो वाटर का तीन फॉर्म होता है, हमने देखा वाटर के थ्री फॉर्म होते हैं। कोई पूछेगा कितने प्रकार का होता है वाटर, कितने फॉर्म का, उसके कौन कौन से स्टेट्स होते हैं, तो आपको बताना है एक तो solid state, liquid state, gaseous state. तो सॉलिड स्टेट में जो रहता है वो आइस होता है, लिक्विड स्टेट में वाटर, और गैसियस स्टेट में वाटर वेपर, ठीक है, जो भाप होता है वही। हैव सम फन, थोड़ा सा आप यहाँ पे आपको एक्टिविटी करनी है। टेक अ ग्लास, एक ग्लास लेना है, वाइप, उसे पोंछो अच्छे से, इट ड्राई, और उसे अच्छे से सुखा दो, ठीक है। कहाँ पे, आउटसाइड एंड इनसाइड, अंदर के साइड भी अच्छे से पोंछ दो और बाहर के side, with a clean piece of cloth, एक साफ सुथरे कपड़े से। Place five और six ice cubes in the glass, पाँच से छः आइस क्यूब्स आपको डालने हैं ग्लास में। What do you see, क्या देखोगे आप?
It is no surprise if the glass becomes wet on the inside, मतलब अंदर डाला है तो वो तो गीला होगा ही, पानी ग्लास के अंदर डाला है पानी तो वो तो गीला हो ही जाएगा पानी से। सो, इसमें कोई सरप्राइज होने वाली बात नहीं, कोई चौंकने वाली बात नहीं, तो गीला होगा ही। But you see that the outside of the glass has also become moist, isn't that strange? तो तुमने देखा क्या, तुम देखोगे जब उसको बाहर निकालोगे तो वो तो अंदर डाला तो वो तो अंदर गीला होगा ही, लेकिन यहाँ पे देखो ये बाहर भी इस तरीके से ड्रॉपलेट्स आ जाते हैं ऊपर में। क्यों ऐसा होता है? आपने देखा होगा जब आप पानी फ्रीज, फ्रीज का बॉटल निकालते हो, जब बैग में रखते हो तो धीरे धीरे आपका बैग भीगने लगता है और क्या होता है, पानी जैसा छोड़ने लगता है, उस बॉटल के ऊपर से दिखने लगता है। या फिर कोल्ड ड्रिंक के ऊपर से अगर आप लोगे और बाहर रखोगे तो देखोगे इस तरीके से उस पर, उसके ऊपर आपको पानी दिखेगा उस ग्लास के ऊपर से। ऐसा क्यों दिखता है हमें, अब उसके बारे में हम यहाँ पे देखते हैं। The air around the glass contains water vapour. हमने देखा Water वेपर के बारे में हमने समझा जो कि हवा में मिक्स रहता है। Water वेपर एक गैसेस फॉर्म में रहता है जो कि हवा में मिक्स रहता है। तो होता क्या है कि ग्लास के चारों तरफ, अ, मतलब जो, अ, एयर है, ग्लास है यहाँ पे, तो इसके चारों तरफ हवा है। हवा तो चारों तरफ होती है हर जगह पे। अगर हम बैठे हैं घर में, हवा नहीं चल रही फिर भी यहाँ पे हवा है, हम सांस ले पा रहे हैं ना, तो इसका मतलब यहाँ पे हवा है, ठीक है। तो सांस ले रहे हैं कैसे, क्योंकि यहाँ पे एयर है, एयर प्रेजेंट है यहाँ पे, तो चारों तरफ एयर है। तो एयर कैसा है, गर्म है, और ये कैसा ठंडा है। तो ठंडा जैसे ही पड़ता है यहाँ पे चारों तरफ हवा, मतलब जैसे ही वैसे ही ऊपर का ऊपर मतलब ड्रॉपलेट्स में कन्वर्ट हो जाता है। When we put ice cubes in the glass, जब हम ग्लास में आइस क्यूब डालते हैं, द ग्लास बिकम कोल्ड, ये कैसे पूरा ग्लास ठंडा हो गया। That makes the air around the glass cold too. और क्या होता है, गैस, अ, जो ग्लास होता है वो क्या करता है, अपने चारों तरफ भी ठंडा बना देता है। मतलब यहाँ यहाँ तक तो ठंडा बना ही देगा ना इतना, तो यहाँ यहाँ की जो हवाएँ रहेंगी उन हवाओं में जो Water वेपर रहेगा वो यहाँ पे इधर आके मतलब, अ, जो इस, अ, ग्लास के बाहर है वो सब के सब इस तरह ड्रॉपलेट्स में इस तरीके से ग्लास के बाहर चिपक जाएँगी, दिखने लगेंगी हमें Water ड्रॉपलेट्स में। तो यहाँ पे ग्लास ठंडा हो जाता है। The water vapour in the air, जो हवा में Water वेपर है ऑल्सो कूल, ये भी ठंडा हो जाता है। और क्या होता है, वे फॉर्म्स बन जाता है very tiny droplets of water. तो बहुत छोटी छोटी जो Water की बूंदें हो जाती हैं उनमें कन्वर्ट हो जाती हैं। They make the glass moist, और ये क्या करते हैं, ग्लास को और मॉइस्ट बना देती हैं। मॉइस्ट मतलब गीला बना देती हैं बाहर से भी। This should only be done under adult supervision, ये भी आपको किसी बड़े के देखरेख में करनी है। When chapatis have been made and griddle is still very hot, sprinkle a few drops of water on it. तो स्प्रिंकल का मतलब होता है छिड़कना, ठीक है, छिड़कते हैं जैसे हम Water या फिर नमक छिड़कते हैं कैसे ऐसे हाथ से। चपाती मतलब रोटी की, देखो ग्रिडल मतलब होता है तवा, जो होता है तवा, ठीक है। तो when chapati have been made, जब चपाती बन जाए, कंप्लीट हो जाए बन के, तो आपको क्या करना है, ग्रिडल इस तवे पे क्या करना है, जब बहुत गर्म रहता है तो स्प्रिंकल मतलब छिड़को, पानी छिड़को, फ्यू ड्रॉप्स ऑफ Water, कुछ Water की बूंदे इस पर छिड़को। व्हाट डू यू सी, क्या देखते हो तुम।
The drops sprinkled on the griddle become round like beads and disappear even as you watch. तो देखोगे जब पानी इस पर छिड़कोगे ना तो क्या दिखेगा, ऐसा देखोगे तो राउंड राउंड हो जाएगा। जैसे ही छिड़कोगे तो पहले राउंड होते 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 वो पूरा ख़त्म हो जाए, डिसअपियर मतलब गायब हो जाना। तो डिसअपियर का मतलब गायब ही हो जाएगा क्योंकि वो इतना ज़्यादा गर्म है तवा, उस पर पानी छिड़कोगे तो पहले थोड़ा सा इस तरीके से गोल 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 बन के वो क्या ख़त्म हो जाएगा। What does this tells, इससे क्या पता चलता है? The griddle is very hot, हमें पता है वो बहुत गर्म है क्योंकि वो गैस पे रखा हुआ है। The heat from the griddle changes the water into water vapour all at once. इतनी गर्मी होने की वजह से, मैंने आपको बताया कि गर्मी की वजह से ही जो सन की, अ, अ, धूप होती है उसकी वजह से जो स-, नदी वगैरह होता है समुद्र, उसका पानी इस तरीके से, अ, वेपरेट, इवेपोरेट हो जाता है। Water वेपर मतलब इस तरीके से मतलब भाप बन के उड़ जाता है। तो यहाँ पे तो इतनी ज़्यादा गर्मी है ना कि वाटर जैसे ही डाला गया उस पर, वाटर जैसे ही डाला वैसे ही क्या हो गया, वो इतनी गर्मी थी कि वो इवेपोरेट हो गया, मतलब वाटर वेपर बन गया तुरंत के तुरंत और गायब हो गया, क्योंकि गैस बन गया ना वो तुरंत के तुरंत भाप बन के उड़ गया, इतना ज़्यादा गर्म था। मैंने आपको बताया जैसे ही जितना ज़्यादा गर्म होगा उतना ही ज़्यादा भाप बनेगा, ठीक है। Use your brain power. Why do we wet clothes on the clothes line become dry after some time? जैसे ही why do wet clothes, जो गीले कपड़े होते हैं, वेट मतलब गीला, क्लोथ्स मतलब कपड़े, जो क्लोथ्स लाइन पे होते हैं, क्लोथ्स लाइन जो ऐसे रस्सी बांधी जाती है उस पर कपड़े टांगने के लिए, सुखाने के लिए ऐसे डाली जाती है ना, तो वो उसको बोलते हैं क्लोथ्स लाइन, कपड़ा सुखाने के लिए जो लाइन इस तरीके से बनाई जाती है। तो become dry after some time, तो इस तरीके से देखते हैं थोड़े टाइम में हमने क्लोथ्स लाइन पे कपड़े डाले धो धा के और वो सूख गया। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इतनी ज़्यादा धूप होती है, गर्मी होती है कि जो वाटर, अ, होता है ना कपड़े में, जो, अ, कपड़े में वाटर होता है वो कैसे भाप बन के उड़ जाता है धूप की वजह से, इतनी कड़क धूप होती है और फिर सूख जाता है। लेकिन आप देखोगे वही, अ, बारिश में, ठंडी के मौसम में क्योंकि धूप नहीं होती तो वो जल्दी सूखता भी नहीं। Take water in a glass, ये भी एक्टिविटी की गई है। एक ग्लास आपको वाटर लेना है and a pinch of salt to the water, और एक चुटकी नमक लेना है और उसको क्या करना है, मिलाना है। Stir it with a spoon, stir मतलब हिलाना, स्टीर का मतलब हिलाना, उसको हिलाना है चम्मच से। What do you, uh, what do you see, क्या देखोगे तुम? You do not see the salt in the water any more. तुम देखोगे कि वाटर जो सॉल्ट है वो बिल्कुल भी दिखाई नहीं दे रहा है वाटर में, ठीक है। विद द स्पून, क्योंकि स्पून से place a drop of this water on your tongue, अपने टंग पे थोड़ा सा ये, अ, स्पून की हेल्प से, और प्लेस का मतलब रखो अपने टंग पे, जस्ट वन स्पून ओनली, एक चम्मच मुंह में पानी लो। You find that is tasty, uh, taste salty, आप देखोगे कि ये जो वाटर था वो सॉल्टी लग रहा है, नमक खारा लग रहा है। What does this tell us, इससे क्या पता चलता है? The water was salty, water कैसा हो गया, सॉल्टी हो गया। It means that the salt is still there in the water through We can not see it. तो यहाँ पे बोला गया कि सॉल्ट तो है Water में, सॉल्ट तो है, लेकिन मतलब स्टिल मतलब कि अभी भी है सॉल्ट Water में है, लेकिन हम we can not see it, हम उसे देख नहीं पाते, वो पूरा तरीके से मिक्स हो गया। In other words the salt है डिजॉल्व इन द Water. जो सॉल्ट था वो डिजॉल्व मतलब घुल गया, Water में पूरा घुल गया। डिजॉल्व का मतलब होता है पूरा घुल जाना। तो चाहे शक्कर हो, चाहे जो, अ, फिटकिरी हो, चाहे ये हो, वो पूरी तरीके से घुल जाते हैं इसमें। Some substances dissolve in water, इसका मतलब कुछ सब्सटेंसेस ऐसे होते हैं जैसे कि मैंने बताया कि शुगर एंड, uh, जो, uh, एलम होता है, फिटकरी होता है, वो भी इसमें इस तरीके से मिक्स हो जाता है और दिखता भी नहीं कि इसमें कुछ डाला भी है कि नहीं है। Use your brain power. Several substance dissolve in water, some of, name some of them. आप भी मुझे बताओ कौन कौन सी चीज़ें हैं जो कि Water में डिजॉल्व मतलब घुल जाती हैं, कमेंट सेक्शन में बताना मुझे। Water has to be frozen to make ice. तो Water को, अ, जो Water है फ्रोज किया जाता है आइस बनाने के लिए, मतलब फ्रीज किया जाता है, उसको जमाया जाता है। Many people have refrigerators in which ice can be made. तो बहुत सारे लोगों के पास क्या है, रेफ्रिजरेटर मतलब फ्रीज है आइस बनाने के लिए, जिससे आइस बन सकता है। इन फैक्ट्रीज, फैक्ट्रीज में क्या होता है, ice is made in large quantities. जो बड़ी बड़ी फैक्ट्री होती है वहाँ पे आइस लार्ज क्वांटिटी में बनाई जाती है, बहुत ज़्यादा बनाई जाती है। आइस कैंडी और ice fruit is made by freezing water in which sugar, in which sugar, fruit juice and colour have been added. तो हम देखते हैं कि जो बड़े बड़े फैक्ट्री होते हैं उसमें क्या होता है कि इस तरीके से बहुत ज़्यादा, अ, Water को फ्रीज़ किया जाता है ताकि वो शुगर कैंडी बना सके और क्या बना सके, आइस फ्रूट बना सके। ये अलग अलग चीज़ें होती है खाने के लिए, फ्रूट जूस, जूस बना सके, ठीक है, ये सारी चीज़ें वो बना सकें और उसमें कलर वलर ऐड करके वो बनाते हैं। बड़ी बड़ी जो फैक्ट्री होती है तो वो यूज़ करते हैं, ठीक है। What we have learn, ये जो हमने पढ़ा वही है, तो इसको फिर से पढ़ा के कोई मतलब नहीं है, ठीक है, जो पढ़ा हमने वही है। Always remember we know the liquid water has many uses, but the solid ice and the gaseous water vapour is also useful in many ways. हमें पता है जो लिक्विड Water होता है वो तो हमारे बहुत काम का है, सारा काम हम वैसे ही करते हैं, लेकिन जो सॉलिड आइस मतलब जो कि आइस है और जो गैसेस Water है, Water वेपर है, वो भी हमारे लिए बहुत यूज़फुल है। अगर हम, मैं आपको बताई कि, अ, Water वेपर ही ना हो तो बारिश ही ना हो ना। और आप आपने अभी देखा ही जो आइस होता है उससे क्या क्या चीज़ें बनाई जाती हैं, अलग अलग आइसक्रीम बनाई जाती हैं जो गर्मियों में बेचने आते हैं, ठीक है, साइकिल पे लेके, और बहुत सारे कैंडी वगैरह जो बर्फ़ से बनाए जाते हैं, वो सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए। ओके बच्चों।